तो हेलो बच्चों, अ, मैं रज़ी अख्तर, फिर से हम लोग अल्कोहल फिनॉल ईथर को कंटिन्यू करेंगे। अ, इससे पहले हमने आपको बताया था बच्चों general methods of preparation of alcohol phenol and ether. Now we will discuss chemical properties of alcohol. बहुत ही इंटरेस्टिंग है बच्चों, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे और अप टू लास्ट तक अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। वेरी सिंपल लैंग्वेज में, एकदम ईजी वे में आप इसे सीख पाओगे। तो देखिए, हमें डिस्कस करना है बच्चों chemical properties of alcohol. Alcohol के कौन-कौन से रिएक्शंस हैं और कौन-कौन से रिएजेंट से रिएक्शन करके ये प्रोडक्ट क्या बनाता है और साथ ही साथ कैसे बनाता है, ये भी हमें डिस्कस करना है बच्चों। तो चलिए एक एक करके हमें रिएक्शन डिस्कस करना है। सबसे पहला रिएक्शन है बच्चों रिएक्शन विद एक्टिव मेटल। अगर आप अल्कोहल का ट्रीटमेंट करते हो एक्टिव मेटल से, लाइक सोडियम, एल्युमिनियम, ठीक है, पोटासियम, जिसको आप एक्टिव मेटल कहते हैं, तो आपने बचपन में पढ़ा होगा कि एक्टिव मेटल जब किसी एसिड से रिएक्शन करता है तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करेगा। क्योंकि ये हाइड्रोजन किस पे प्रेजेंट है? ऑक्सीजन पे। तो इस हाइड्रोजन का बिहेवियर एसिडिक है और देखिए ये in the form of hydrogen gas evolve हो गया। तो आपको जो रिजल्ट मिला that is what, sodium alkoxide, sodium alkoxide और हाइड्रोजन गैस। सिमिलरली यहाँ भी रिएक्शन कराओगे तो आपको मिलेगा sodium cyclo cyclohexoxide and hydrogen gas evolve होगा। तो यहाँ भी ये जो साइक्लोहेक्सेनॉल है, साइक्लोहेक्सेनॉल, ये भी बिहेव कर रहा लाइक एसिड, ये एसिड की तरह बिहेव करेगा। क्यों? क्योंकि आपने किससे रिएक्शन कराया है बच्चे? ये आपका है एक्टिव, एक्टिव मेटल। तो जब आप एक्टिव मेटल से रिएक्शन कराओगे तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगा। नहीं, अब इसे आप समझने की कोशिश करना विथ मैकेनिज्म के हुआ क्या। तो जरा आप इसका मैकेनिज्म देखिए कि कैसे अल्कोहल कन्वर्ट हो गया किसमें, अल्कोक्साइड में। तो देखो बच्चों, चूँकि आपने कहा कि अल्कोहल यहाँ पे एज ए एसिड बिहेव करेगा, तो जस्ट सपोज, जस्ट सपोज हमने अल्कोहल को डिसोशिएट कर दिया तो आपको क्या मिला, R O minus that is alkoxide और एच प्लस आयन। एक मॉलिक्यूल और लेते हैं बच्चों फॉर आयनाइजेशन, बहुत सिंपल है, ध्यान सुनना। इसको भी आयनाइज करिए, अगेन क्या मिला, R O minus N H plus ion.
ठीक है, अब आप ये बताओ क्या ये दो H plus आपस में कंबाइन होकर बॉन्ड फॉर्मेशन कर पाएगा या आपस में कंबाइन होकर हाइड्रोजन गैस बना पाएगा? तो आपका आंसर होगा एब्सोल्युटली not, बिल्कुल ही नहीं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि दो पॉजिटिव आपस में कैसे कंबाइन होगा। तो अब सवाल यह है कि आपने एक्टिव मेटल लिया है सोडियम, इसका काम क्या है बच्चे? सोडियम ऑक्सीडाइज होगा और प्रोड्यूस करेगा फ्री इलेक्ट्रॉन। तो आप दो सोडियम ले लो अगर, तो दो सोडियम में दो सोडियम आयन मिलेंगे और टू इलेक्ट्रॉन। अब हमें क्या करना है, एक H plus को एक इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कर दीजिए, तो H plus gain करने के बाद ये रेडिकल बन जाएगा। फिर H plus को एक और इलेक्ट्रॉन दे दो, तो ये भी गेन करने के बाद क्या बनेगा, H radical. अब इन दोनों ही रेडिकल्स के पास क्या आ गया, इन दोनों ही हाइड्रोजन के पास एक एक फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए, तो ये दोनों आपस में कंबाइन होकर हाइड्रोजन गैस बन के इवॉल्व होगा। तो चूँकि आप अगर वन मोल लेते हैं तो आपका हाइड्रोजन गैस हाफ मोल बनेगा बच्चों। अगर दो मोल लेते हो अल्कोहल, दो मोल सोडियम, तो one mole of hydrogen gas evolve होगा। अगर आप इसको एस टी पी में मेजर करेंगे तो वन मोल अल्कोहल के लिए आपको 11.2 लीटर मिलेगा, और अगर आपने टू मोल लिया तो 22.4 लीटर मिलेगा एट एस टी पी। ठीक है, तो ये था इसका मैकेनिज्म के कैसे कर अल्कोहल को आप कन्वर्ट करते हो अल्कोक्साइड में with the help of active metal. तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा बच्चे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं <clears throat> रिएक्शन विद सोडियम हाइड्रोक्साइड। अगर आप इस अल्कोहल का रिएक्शन कराते हो तो आपको क्या मिलेगा? जनरली बच्चे क्या करते हैं, इसका H और इसका OH वाटर बनाएँगे और सोडियम अल्कोक्साइड बना देते हैं, लेकिन ये आपका आंसर गलत होगा। कहा गया कि इसमें रिएक्शन नहीं होगा, नो रिएक्शन। तो reaction of alcohol with NaOH is not possible. क्यों? तो देखो बच्चे, आपने क्या किया, NaOH को डिसोशिएट किया, देखना ध्यान से, तो आपको क्या मिला, Na plus and OH minus. अब आपको ये देखना है कि क्या ये OH माइनस इस लायक है, क्या इनके पास वो कैपेबिलिटी है कि अल्कोहल से एक H plus abstract कर सके, निकाल सके। तो इसे आपको कैसे पता चलेगा? तो अगर H plus निकालने के बाद ये जो बचेगा वो अल्कोक्साइड होगा। मान लिया हमने कि इसका H plus निकाल लिया आपने, तो RO minus, अगर RO minus OH minus से वीक हुआ तब तो H plus जा सकता है, लेकिन अगर RO minus OH minus से स्ट्रांग हुआ तो क्या ये पॉसिबल है कि अपना हाइड्रोजन प्रोवाइड कर सके? नहीं। तो देखो, चूँकि अल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन देने वाला होता है, प्लस आई इफेक्ट शो करता है, ये आर क्या करता है बच्चे, plus I, as a result इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज की इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, इनकी बेसिसिटी बढ़ जाएगी। तो आप कहेंगे R O minus strong base है और स्ट्रॉन्ग बेस के पास क्या हाइड्रोजन है, तो क्या वीक OH माइनस इसका एब्स्ट्रैक्शन कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। That's why ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है।
तो रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन आपके स्कूल एग्जाम में भी पूछ सकता है कि why alcohol will not react with sodium hydroxide to produce, to produce sodium alkoxide. तो आपको बताना होगा because alkoxide ion is strong base as compared to hydroxide. Now, why it is a strong base? तो due to positive inductive effect. ठीक है, और स्ट्रॉन्ग बेस के पास अगर हाइड्रोजन है तो वीक बेस उनसे हाइड्रोजन को ट्रैप नहीं कर पाएगा, that means के रिएक्शन नहीं होगा। अब आप देखिए ये क्या है, ये है बच्चों फिनॉल। बहुत ध्यान से देखिए, अगर आप यही रिएक्शन NaOH का फिनॉल से कराओगे तो हो जाएगा और आपको सोडियम फिनॉक्साइड मिलेगा। ये क्या मिला, सोडियम फिनॉक्साइड प्लस वाटर। अब कहोगे ऐसे कैसे हो गया, तो जैसे देख सकते हो बच्चों इस पे जो माइनस चार्ज है वो रेजोनेंस स्टेबलाइज है और ड्यू टू this resonance इनकी बेसिसिटी कम हो गई। तो now the OH minus provided by this NaOH, OH minus is strong base as compared to this phenoxide. तो अगर ये तगड़ा है, अगर ये स्ट्रॉन्ग है, ताकतवर है, तो फिनॉल के H को ट्रैप करके उठा के छीन कर भा-, भाग जाएगा। तो जैसे OH ने क्या किया, इसका H plus निकाला तो वाटर बना और इस पे माइनस आया जो कि रेजोनेंस स्टेबलाइज है। आप इसको बैलेंस करने के लिए सोडियम से अटैच कर दो तो आपको रिजल्ट मिला सोडियम फिनॉक्साइड प्लस वाटर। तो याद रखना बच्चे, अल्कोहल NaOH से रिएक्शन नहीं करता, फिनॉल NaOH से रिएक्शन करता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इस पे मेनी टाइम क्वेश्चन आया हुआ है। तो I hope ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अल्कोहल NaOH से रिएक्शन नहीं करेगा और फिनॉल NaOH से रिएक्शन करेगा। अब आइए तीसरा रिएक्शन है, रिएक्शन विद ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। जैसा कि आप जानते हो ग्रिग्नार्ड हर जगह तो होता ही होता है भाई, किंग ऑफ रिएजेंट है। ये अल्कोहल है, आपने आर एम जी एक्स से रिएक्शन कराया ड्राई ईथर में। जैसा कि आप जानते हो इनका जो मोड ऑफ बॉन्ड डिसोसिएशन है that is R O minus और एम जी एक्स प्लस, ठीक है। अब आप ये देखिए आर ओ माइनस अगर स्ट्रॉन्ग बेस हुआ एज कंपेयर टू इनके जो, इनका जो बेस है वो क्या है, आर ओ माइनस। तो आर माइनस अगर आर ओ माइनस से स्ट्रॉन्ग बेस हुआ तो ये रिएक्शन पॉसिबल है। फॉर your kind information बच्चों, आर माइनस बहुत ही तगड़ा खूंखार टाइप का बेस होता है, बहुत स्ट्रॉन्ग बेस, because carbon पे आपने नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट कर रखा है, ठीक है। तो कार्बन चूँकि लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है और अगर आपने उस पर नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस कर दिया तो उनकी बेसिसिटी ह्यूज बहुत ज़्यादा हो जाएगी, आप उसे खूंखार टाइप का बेस कह सकते हो। तो ये इसका H plus trap करके ले जाएगा। तो जैसे यहाँ से H plus trap करेगा ये बन जाएगा आर एच, और R H is nothing but alkane. तो ये बचा R O minus, R O minus को इस प्लस के साथ चिपका दो तो ये देखिए बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में आ गया, रिएक्शन प्रोसीड हुआ और आपको अल्कोहल मिला, ठीक है। तो आप कहेंगे कि here R O minus strong base as compare to R O, R, R O minus, तो that's why reaction is possible here.
Uh, now phenyl magnesium bromide, that is Grignard agent, and this is cyclohexanol. अगर आप इनका रिएक्शन कराओगे तो क्या मिलेगा? तो again after dissociation it will produce phenoxide, uh, phenyl पे नेगेटिव चार्ज और MgBr positive. फिर ये क्या होगा, बेस है, इसका प्रोटॉन ट्रैप पर ले गया तो क्या बना बच्चे, बेंजीन, और बाई प्रोडक्ट में ये बन गया। तो आप इसे भी एसिड बेस रिएक्शन कह सकते हो। यहाँ पे अल्कोहल एसिडिक बिहेवियर शो कर रहा है, नहीं तो आपने देखा ग्रिग्नार्ड से भी ये रिएक्शन कर सकता है बच्चों, अल्कोहल से रिएक्शन करके अल्केन प्रोड्यूस करेगा, देखा आपने। अब आइए next and very important reaction is reaction with diazomethane. ये आपका जाना पहचाना रिएक्शन होगा। डाइएजोमीथेन के साथ अगर आप रिएक्शन कराते हो तो आपको ईथर मिलेगा बच्चों, और साथ में एक gas that is nitrogen gas. जैसे आप फिनॉल से रिएक्शन कराओगे तो आपको एरोमेटिक ईथर मिलेगा जिसे आप एनिसॉल कहते हो, और साइक्लोहेक्सेनॉल से रिएक्शन कराओगे तो वन मिथॉक्सी साइक्लोहेक्सेन आपको प्रोडक्ट मिलेगा। In all cases nitrogen gas evolve होगा। अब आप सोच रहे होंगे ये डाइजोमीथेन दिखने में कैसा है, रिएक्शन कैसे किया, ईथर कैसे बनाया। तो देखो बच्चे, इसका सिंपल मैकेनिज्म है, अगर आप देखना चाहो तो आप इसे देख सकते हो। Let's see कि क्या है इनका सीबीआई जांच मैकेनिज्म। तो देखो बच्चों, ये आपके पास है diazomethane, C H two double bond N double bond N, इस एन पे है माइनस और इस पे है प्लस। ये है स्ट्रक्चर ऑफ डाइजोमीथेन। अब आप देखिए बच्चे, अगर आप इसको यूं शिफ्ट करते हैं इन रेजोनेंस तो आपको जो मिलेगा that is C H two पे minus single bond N triple bond, और इस एन पे क्या आएगा प्लस। जैसा कि आप जानते हो ट्रिपल बॉन्ड इन आर्गन, इस पे प्लस चार्ज, ये बहुत ही अच्छा लिविंग ग्रुप है, इसको आप एक्सेलेंट लिविंग ग्रुप कह सकते हो, गुड लिविंग ग्रुप कह सकते हो। एज ए रिजल्ट ये बॉन्ड टूटेगा और बॉन्ड टूटने के बाद आपको मिलेगा C H two and argon gas evolve हो गया। अब अगर आप इस सी एच टू का एनालिसिस करो, इनके अबाउट स्टडी करोगे, इनको ध्यान से देखोगे तो आपको दिखेगा कि ये इस तरह का है, और इस तरह के मॉलिक्यूल को हम कार्बीन कहते हैं। कार्बीन वाई? Because, because इनके पास ओनली थ्री पेयर इलेक्ट्रॉन्स हैं and this carbene behave like electrophile. ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा बच्चों। क्यों? Because ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कैसे पता चला? तो आप देख सकते हैं इनके पास टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन है, that is three pair है, जिसमें दो बॉन्ड पेयर और एक आपको लोन पेयर की शक्ल में दिख रहा है। अब आप देखिए ये क्या है? ये अल्कोहल है बच्चों, और अल्कोहल के पास क्या होता है? लोन पेयर, और ये इलेक्ट्रॉन का भूखा है, हालांकि लोन पेयर है लेकिन इलेक्ट्रॉन तो आपका सिक्स ही है, तो ये इस पे अटैक करेगा। अटैक करके एक इलेक्ट्रॉन तो गेन कर लेगा ये। जब एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो सी एच टू पे क्या आएगा? माइनस, और इस कार्बन पे क्या आएगा? Plus. As we know carbon पे पॉजिटिव चार्ज अनस्टेबल होता है, तो यहां से कौन निकलेगा? H plus. Oxygen पे पॉजिटिव चार्ज अनस्टेबल होता है और कार्बन पे नेगेटिव चार्ज भी अनस्टेबल होता है, तो यहां से H plus इनके पास चला जाएगा, इंट्रामोलिकुलर एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा बच्चों। तो ये बनेगा O, क्योंकि आपने यहां से H plus निकाला, ये इलेक्ट्रॉन इसका है, ये पॉजिटिव को मिला और ये न्यूट्रलाइज हो गया, और ये H plus मिलेगा वो इस कार्बन पे जाकर अटैक करेगा, तो आपको क्या मिलेगा बच्चे? ईथर। तो ये था reaction of, uh, alcohol with diazomethane, result will be formation of ether. तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा बच्चे फोर्थ रिएक्शन। अब आइए फिफ्थ रिएक्शन है, that is reaction with carboxylic acid in presence of sulphuric acid. यहाँ आपको एक स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड मिलेगा जिसको एस्टर कहते हो, और इस प्रोसेस को, इस रिएक्शन को आप एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन कहेंगे। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड अपना OH प्रोवाइड करेगा और अल्कोहल H provide करेगा, तब आप वाटर निकालेंगे और एस्टर प्रोड्यूस करोगे। इसका मतलब ये वाला जो अल्कोहल है वो किसके पास है? एस्टर के पास है। That means कि this alcohol behave like acidic. देखो यहां से बॉन्ड टूट रहा है, इसका मतलब ये एसिडिक बिहेवियर शो कर रहा है। अब कहोगे ऐसा कैसे? मान लीजिए कार्बोक्सिलिक एसिड है और अल्कोहल है, तो ये स्ट्रॉन्ग एसिड है तो इनको H plus देना चाहिए, इनको OH देना चाहिए, लेकिन उल्टा हो रहा है, इसलिए क्योंकि यहां भी आपने एक एसिड लिया है और ये मिनरल एसिड है, इसका बाप है भाई, नहीं मिनरल एसिड बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होता है as compare to organic acid, तो ये डिसाइड करेगा। तो देखिए अगर आप मैकेनिज्म देखना चाहते हो बच्चों, तो देखिए होगा क्या कि कार्बोक्सिलिक एसिड पे H plus जो मिनरल एसिड से आप लेकर आए हैं, आप सल्फ्यूरिक एसिड से लेकर आए हैं, वो इनके लोन पेयर पे अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक हमला करेगा बच्चों। तो देखिए आफ्टर प्रोटोनेशन इसके ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया और ये OH है, तो देखो इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इस ऑक्सीजन पे जब प्लस है तो ये बॉन्ड टूटेगा, इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन की कमी आ जाएगी, मतलब ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर बन गया। और आप ये भी जानते हो बच्चों कि अल्कोहल क्या होता है? न्यूक्लियोफाइल। तो ये अल्कोहल आके इस पर अटैक करेगा और ये बॉन्ड ओपन कर देगा।
तो आप देखिए आपको मिला क्या, R C O H O H. इस कार्बन पे कौन बॉन्ड बनाएगा भाई, ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ क्या है, आर। अब इस ऑक्सीजन पे क्या आएगा, प्लस, क्योंकि इसने अपना इलेक्ट्रॉन पेयर दिया है, तो ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज क्या होता है, अनस्टेबल। तो आप यहाँ से ये बॉन्ड ब्रेक करोगे ना, ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच बॉन्ड ब्रेक करोगे, प्रोटॉन बाहर होगा, ये प्रोटॉन फिर उनको मिल जाएगा जहाँ से आप H plus लेकर आए हो। इसका मतलब यहाँ पे H plus आपका कैटलिस्ट है। फिर आप देखिए एक कार्बन पे दो OH अनस्टेबल होता है, तो यहाँ से वाटर डिहाइड्रेट करोगे तो you will get R C double bond O और ये आर, इसे क्या कहते हैं आप लोग, एस्टर। साथ में क्या मिला, पानी। ठीक है, ये स्टेरिफिकेशन रिएक्शन कहलाता है। तो अगर आप अल्कोहल को देखिए तो ये वाला बॉन्ड टूट रहा है, ये वाला बॉन्ड कौन सा है, ये है, इसका मतलब अल्कोहल आपका एज ए एसिड बिहेव कर रहा है। तो अगर आप चाहते हो रेट ऑफ स्टेरिफिकेशन को फास्ट करना तो अल्कोहल आप छोटा रखिए, क्योंकि अल्कोहल जितना छोटा होगा एसिडिटी उतनी ज़्यादा होगी, रेट ऑफ रिएक्शन उतना फास्ट होगा। और अगर कार्बोक्सिलिक एसिड को देखो, इस पे, इस पे न्यूक्लियोफिलिक हमला होना है तो इसको भी छोटा रखो, नहीं तो ये इलेक्ट्रॉन देकर इसके प्लस को खत्म कर देगा ना। तो आप स्मॉल साइज के अल्कोहल का ट्रीटमेंट स्मॉल साइज के कार्बोक्सिलिक एसिड से करोगे तो रेट ऑफ स्टेरिफिकेशन आपको फास्ट मिलेगा। अब आपसे कहेगा प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, तीन अल्कोहल इसको अरेंज करो in order of the rate of esterification. तो primary alcohol fastest reaction, then secondary, then tertiary. ठीक है, अगर आपसे कहे formic acid, acetic acid and propanoic acid, तो formic acid fastest reaction show करेगा, then acetic reaction, then propanoic acid, propanoic acid. समझ में आ रहा नहीं आ रहा बच्चे? नहीं। तो जितना छोटा अल्कोहल, जितना छोटा carboxylic acid, rate of esterification उतना ही फास्ट होगा। ठीक है, तो देखिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं बच्चों। ये आपके पास कौन सा कंपाउंड है, इसे आप कहते हो बेंजोइक एसिड, और ये तो आपका फेवरेट कंपाउंड है, that is ethanol. तो आपको करना क्या है, इसका OH और इसका H in the form of water निकाल दीजिए, जो प्रोडक्ट बनेगा आप उसे इथाइल बेंजोएट कहते हैं। तो this is called what, ethyl benzoate, ethyl benzoate, ethyl benzoate. अब आप देखिए अगेन ये आपके पास क्या है बच्चे, बेंजोइक एसिड। इस बेंजोइक एसिड का रिएक्शन करा रहे हो आप साइक्लोहेक्स एन ऑल से, इसका OH और इसका H पानी बन के बाहर निकालो, तो ये बना आपका cyclohexyl benzoate plus water, getting और नॉट। ठीक है, फिर देखिए आपके पास Benzene one four dicarboxylic acid है, अल्कोहल आप ले रहे हैं टू इक्विवेलेंट, मीडियम आपको एसिडिक लेना होगा, तो एक बार एस्टेरिफिकेशन यहाँ से कराइए, एक बार यहाँ से कराइए। ये तो देखिए ये आपको मिला बच्चे दो एस्टर फंक्शन ग्रुप, एक इस पे आ गया, एक इस पे आ गया, नहीं तो आप इसे कह सकते हो diethyl benzene one four dicarboxylate, ethyl benzene one four dicarboxylate, ये बन गया आपका प्रोडक्ट, और ये कहलाता है बच्चों स्टेरिफिकेशन, एस्टर फॉर्मेशन। अब आइए नेक्स्ट है रिएक्शन विथ एसिड क्लोराइड। इस रिएक्शन को आप एसाइलेशन, <clears throat> एसाइलेशन भी कहते हो। अगेन देखिए ये आपके पास क्या है, एसिड क्लोराइड, ये अल्कोहल, अगर आप इनका रिएक्शन कराओगे तो HCl बाहर हो जाएगा। यहाँ पे हमने पायरिडीन लिया है ताकि इस HCl को ट्रैप कर ले और रिएक्शन को रिवर्सिबल ना होने दे। नहीं, to make this reaction irreversible आप पायरिडीन यूज करेंगे। पायरिडीन एक बेस है जो HCl से रिएक्शन करके उसको ट्रैप कर लेगा। तो अगेन ये स्टेरिफिकेशन रिएक्शन हुआ। ये जो मिला बच्चे वो क्या मिला, ester, sweet smelling compound. Here also अगर आप फिनॉल से रिएक्शन कराते हो, फिनॉल से रिएक्शन कराते हो, फिर HCl बाहर कर दो आप पायरिडीन के प्रेजेंस में, स्कॉट एंड वोमेन रिएक्शन, तो ये आपको मिलेगा phenyl alkanoate plus HCl, alkyl आप फिनाइल अल्कनोएट प्लस HCl। ये देखो बच्चे फेमस रिएक्शन है ये, ध्यान से सुनिए, इसका नाम है salicylic acid, this is called salicylic acid. अगर आप इसका एसाइलेशन कराओगे तो इनका H और इनका Cl, HCl बाहर होगा, मिलेगा आपको एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड। एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड, इसी को आप एस्प्रिन भी कहते हो। ये पेन रिलीवर है, ये वैसोडाइलेटर है, ये क्या करेगा, पेन कम करेगा, बॉडी एक हो, सर दर्द हो, या फिर जिसका ब्लड प्रेशर हाई होता है वो भी इसको यूज करते हैं ब्लड प्रेशर लो करने के लिए। तो ये बहुत ही फेमस कंपाउंड है, that is aspirin. पूछेगा कि reaction of salicylic acid with acid chloride in pyridine produces what, तो आप कहेंगे acetoxy benzoic acid, that is aspirin. इसके बारे में हम लोग फिनॉल में भी पढ़ेंगे। अब आइए जो अल्कोहल का सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बच्चों, that is what, dehydration of alcohol. Dehydration of alcohol using sulfuric acid as a dehydrating agent. Dehydration of alcohol using sulfuric acid as a dehydrating agent. देखिए बच्चे हमने एग्जाम्पल लिया है इथेनॉल का।
इथेनॉल। अच्छा, ये कहा गया कि अगर आप इथेनॉल का रिएक्शन कराते हो सल्फ्यूरिक एसिड से एट 140 डिग्री सेल्सियस और इथेनॉल का रिएक्शन कराते हो आप सल्फ्यूरिक एसिड से एट 170 डिग्री सेल्सियस, दोनों में डिफरेंट प्रोडक्ट मिलेगा। ये हम लोग पढ़ चुके हैं, याद करो बच्चे, प्रिपरेशन ऑफ ईथर में, है ना, बाईमोलिकुलर रिडक्शन। आ, तो आप देखेंगे कि ये क्या मिलेगा, ईथर। और अगर आप 170 डिग्री सेल्सियस लेते हो तो ये एलिमिनेशन रिएक्शन होगा, ई वन पाथ फॉलो करता है बच्चों, और रिजल्ट आपको मिलेगा अल्कीन। ठीक है, तो हमें जानना है कि ये अल्कीन कैसे बनेगा। तो let's see कि H plus ने इस पे अटैक किया ऑक्सीजन के लोन पेयर पे, तो ये बॉन्ड को आप कहते हो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, कार्बन ऑक्सीजन के बीच ये जो बॉन्ड आप देख रहे हैं ये वेरी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है बच्चों। जब इस पे H plus का अटैक हुआ तो इसको आप ऑक्सोनियम आयन कहते हैं। ऑक्सोनियम आयन ये क्या है, ये बहुत ही अनस्टेबल कंपाउंड है। एज ए रिजल्ट देखो इसमें ये जो बॉन्ड आप देख रहे हैं ये बॉन्ड वीक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन घायल हो गया है भाई, ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज लग गया है, ऑक्सीजन को तीर लग गया है, नहीं तो इसमें वाइब्रेशन बढ़ जाएगा, इनका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा, इनकी एनर्जी लेवल बढ़ जाएगी। एज ए रिजल्ट इसमें वाइब्रेशन भी तेज होगा। और अगर आप इनको 170 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर प्रोवाइड कर दोगे तो ये टूट जाएगा खुद से। टूटने के बाद प्रोड्यूस करेगा कार्बोकैटायन, और कार्बोकैटायन प्रोड्यूस किया तो आप इसको अल्फा कार्बन कहिए। और इसके एडिशन पोर्शन पे देखिए तीन एस पी थ्री कार्बन पे हाइड्रोजन है, तो इस बॉन्ड को यूँ शिफ्ट करके इन कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड बना दीजिए, और जो H plus बचेगा उसको वापस जो H S O four minus है उनको दे दीजिए। तो ओवरऑल देखिए इस अल्फा कार्बन से क्या हुआ, OH गया, बीटा कार्बन से क्या गया, H गया। That's why इसको आप बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन कहोगे। और अगर बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन में कार्बोकैटायन बनता है तो उसको आप ई वन रिएक्शन कहते हो। इसका मतलब dehydration of alcohol using sulphuric acid at 170 degree Celsius is an example of what? E1 elimination unimolecular reaction. तो ये बहुत ही फेमस रिएक्शन देखा बच्चे हम लोगों ने। आइए इस पे कुछ क्वेश्चन करते हैं। जैसे आपके पास जो पहला प्रश्न है वो है कि अगर प्रोपेन टू ऑल का सल्फ्यूरिक एसिड और हीट का मतलब 170 समझ लेना आप, रिएक्शन कराते हैं तो क्या रिजल्ट मिलेगा? तो आप कहेंगे प्रोपीन प्लस वाटर। ऑब्जेक्शन है तो आवाज उठाइए। देखिए यहाँ से ये अल्फा कार्बन है और इसका ये बीटा, ये दोनों सेम है, तो आप कहीं से भी निकाल सकते हो। तो result will be formation of propene plus water.
ठीक है बच्चों, what about next one, this is what, ये आपके पास है ब्यूट एन टू ऑल। अब आप रिएक्शन कराइए, देखिए ये अल्फा है नो डाउट, ये बीटा और ये बीटा, ये दोनों बीटा डिफरेंट है। That means कि आप दो पॉसिबल प्रोडक्ट बना सकते हो। तो याद करो एक रूल हमने पढ़ा था बच्चों, सेटजेफ रूल। तो आप देखिए एक बनाएंगे ब्यूट वन ईन और दूसरा बनाएंगे ब्यूट टू ईन। ये ब्यूट टू ईन अगर आप देखें तो अकॉर्डिंग टू हाइपर कॉन्जुगेशन या सेटजेफ रूल के according more substituted alkene is more stable. तो ब्यूट टू ईन आपका ज्यादा स्टेबल है, ये but one ene less stable है। तो आप इन्हें कहेंगे मेजर प्रोडक्ट। ये बनेगा आपका मेजर प्रोडक्ट बच्चों, which one, this one. और इन्हें आप कहेंगे माइनर प्रोडक्ट। देख लीजिए according to Saytzeff more substituted alkene is more stable. तो आप देखिए यहाँ पे दो अल्काइल ग्रुप अटैच्ड हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन सिक्स है, इसके पास एक अल्काइल ग्रुप है, हाइपर कॉन्जुगेशन टू है, तो but one ene minor product, but two ene major product. According to which rule, Saytzeff rule. समझ में आया बच्चों? आइए नेक्स्ट हमारे पास है साइक्लोहेक्सेनॉल। अगर आप इसका सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन कराते हो इंक्लूडिंग हीट, मतलब 170 डिग्री, तो आपको एक्स मिलेगा। इस एक्स का ओजोनोलिसिस करेंगे तो आपको वाई मिलेगा। फिर इस वाई का आप ग्रिग्नार्ड से रिएक्शन कराओगे इंक्लूडिंग हाइड्रोलिसिस तो जेड मिलेगा। क्या आप बता सकते हो एक्स वाई एंड जेड? तो let's see, ये आपके पास है साइक्लोहेक्सीन। देखो बच्चे इसके पास हाइड्रोजन है, अगर आप ओजोनोलिसिस करोगे तो शॉर्ट ट्रिक बता रखा है आप, आपको कि आ, डबल बॉन्ड को काट दीजिए। तो देखिए जैसे ही डबल बॉन्ड को आप काटोगे तो क्या होगा, एच एच, ठीक है। तो इसका भी दो बॉन्ड खाली हो गया, इसका भी दो बॉन्ड खाली हो गया, तो आप double bond O double bond O both side लगा दो, तो ये कहलाएगा आपका cyclo sorry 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 hexane one six di al, cyclic नहीं है, तो ये कहलाएगा hex ane one comma six di al, hex ane one comma six di al. अब आप इसका ट्रीटमेंट करो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से। देखिए आप इसका ट्रीटमेंट करिए ग्रिग्नार्ड से, तो ग्रिग्नार्ड जब अल्डिहाइड पर रिएक्शन करता है तो आप पढ़ चुके हैं बच्चे क्या बनेगा, अल्कोहल। कौन सा अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल, क्योंकि सिर्फ फॉर्मल्डिहाइड प्राइमरी अल्कोहल बना सकता है। तो ये रहा आपका प्रोडक्ट बच्चे, देखिए। तो आप इसके पाई बॉन्ड को ब्रेक करते हो, इस पे कौन आता है, सी एच थ्री, इस पे ओ माई गॉड बी आर बनता है, M G B R, hydrolysis करेंगे, अल्कोहल में तब्दील चेंज हो जाएगा। तो ये बना आपका hexane one six di al. Getting on और बच्चों, अब आइए, ये कंपाउंड है, इसकी नेमिंग करें, वन टू थ्री फोर, तो three three dimethyl butane two ol, three three dimethyl butane two ol. इनका ट्रीटमेंट किया आपने सल्फ्यूरिक एसिड से। What will be the result, let's see बच्चों क्या मिलेगा आपको, ध्यान से देखिए। सबसे पहले आप चूँकि मैकेनिज्म जानते हो, H plus का अटैक करा के यहाँ से क्या हटाओगे, OH हटाओगे, तो आपको क्या मिलेगा बच्चों, कार्बोकैटायन। जरा आप इसको बहुत ध्यान से देखिए, गौर से देखिए और समझिए क्या है ये, टू डिग्री है। आपने जो कार्बोकैटायन प्रोड्यूस किया है वो टू डिग्री कार्बोकैटायन प्रोड्यूस किया है। अब इसके पास मौका है अपने आप को थ्री डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए, और आप जानते हो कि यहाँ पे मिथाइल शिफ्ट हो सकता है। तो ये जो आपका सी एच थ्री है बच्चों, ये विथ फैमिली इलेक्ट्रॉन के साथ आकर इस कार्बन पे शिफ्ट हो गया। इससे फायदा क्या हुआ सिस्टम को, तो देखिए इस कार्बन पे प्लस आया, now this carbon is of three degree, तो पहले क्या था two degree which is less stable, अब क्या है थ्री डिग्री मोर स्टेबल। तो थ्री डिग्री बनने के बाद अब ये देखो इसके पास हाइड्रोजन है, इसको यूँ शिफ्ट कर दीजिए। तो आप देखिए इनके बीचों बीच क्या आ गया डबल बॉन्ड, तो वन टू थ्री फोर, तो two three dimethyl but two ene आपको मेजर प्रोडक्ट मिल गया। और अगर आप यहाँ से हाइड्रोजन निकाल दिए, दिए होते तो ये आपका माइनर प्रोडक्ट होता। तो मेजर प्रोडक्ट कौन सा बना बच्चे, this one. क्या है ये, two three dimethyl but two ene. तो इसमें क्या हुआ बच्चे, रीअरेंजमेंट हुआ। तो ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन बना आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। इसको आप अपने शॉर्ट नोट में जगह दीजिए और बार-बार आप इसका रिवीजन करना, नहीं क्योंकि इस, इस तरह के क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी पूरी होती है। ठीक है, तो आगे चलते हैं बच्चों, अभी बहुत सारे ब्रांडेड क्वेश्चन आने बाकी हैं। जैसे आप देखिए ये कंपाउंड है, आ, इसके थर्ड पोजीशन पे हमने फिनाइल और मिथाइल लिया है, सल्फ्यूरिक एसिड प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो चलिए बच्चों देखते हैं। ये आपके पास है फिनाइल और इस OH को हटा के कार्बन पे क्या डेवलप करने वाले हो आप, प्लस चार्ज। फिर आप बहुत ध्यान से देखिए कार्बोकैटायन है, कैसा कार्बोकैटायन है, टू डिग्री है, तो थ्री डिग्री से क्या होता है, ये लेस स्टेबल होता है बच्चे। अब आपको क्या करना है, तो let's see, यहाँ पे शिफ्टिंग करनी है, तो मिथाइल शिफ्ट करोगे या फिनाइल शिफ्ट करोगे, तो अकॉर्डिंग टू कॉन्सेप्ट फिनाइल का माइग्रेटरी एप्टीट्यूड ज़्यादा होता है एज कम्पेयर टू अल्काइल, इसलिए आपको फिनाइल शिफ्ट करना होगा। तो हमने इस फिनाइल को यहाँ शिफ्ट कर दिया। अब जो रिजल्ट मिला बच्चे हमें वो ये कि फिनाइल इस पे आ गया और प्लस इस पे आ गया, एक हाइड्रोजन इसके पास है, सेटजेफ रूल आप जानते हो, आपको रिजल्ट ये मिला। देखिए डबल बॉन्ड आ गया, इस पे क्या है मिथाइल, और इस पे क्या आ गया फिनाइल। तो ये आपका मेजर प्रोडक्ट है, फाइनल प्रोडक्ट है बच्चों। देखिए डबल बॉन्ड बेंजीन के साथ कंजुगेशन और रेजोनेंस में भी है, तो और ज़्यादा इनमें स्टेबिलिटी आ जाएगी, ठीक है। आ, तो what about next one, ये देखिए अगर आप इसका ट्रीटमेंट करते हो सल्फ्यूरिक एसिड से तो क्या मिलेगा बच्चों, फिर से देखिए, तो ये बना आपका पहले कार्बोकैटायन, इस कार्बन पे प्लस आ गया। अब जो कार्बोकैटायन आपने प्रोड्यूस किया है वो आपका है वन डिग्री। फिर देखो बच्चे यहाँ पे, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो आप इसको, इसके प्रोटॉन को ट्रांसफर कर लो या रिंग एक्सपेंशन कर लो। तो according to concept ring expansion को आप प्रायोरिटी देंगे एज कंपेयर टू हाइड्राइड और मिथाइल शिफ्टिंग। तो अगर आप इस बॉन्ड को यूँ ब्रेक करते हैं बच्चों स्लो मोशन में, तो आप देखिए क्या होगा, सी एच टू पे आएगा माइनस, ठीक है, और इस पे क्या है प्लस, और इस पे भी क्या आ जाएगा प्लस, तो ये फिर बॉन्ड बना लेगा ऐसे। तो अब आप देखिए ये बना आपका सिक्स मेंबर रिंग और इस पे क्या है प्लस चार्ज। अब ये अपने एडिशन कार्बन से दोनों कार्बन एडिशन में सेम है, तो यहाँ से एक प्रोटॉन का ऑब्स्ट्रक्शन करेगा और कन्वर्ट हो जाएगा इनटू what, cyclohexene. तो आपका जो प्रोडक्ट बना ये साइक्लोहेक्सीन बना बच्चे। तो final product obtained in this reaction is cyclohexene. थोड़ा डिफिकल्ट है, आपको सोचना होगा बच्चे। आपने क्या किया, पहले पॉजिटिव चार्ज डेवलप किया क्योंकि जिस कार्बन पे OH है ये हटेगा और इस कार्बन पे प्लस आएगा, नो डाउट, लेकिन ये one degree carbocation which is less stable. फिर आपने इन दो कार्बन के बीच बॉन्ड ब्रेक किया ताकि इस पे माइनस आए और ये माइनस इनके साथ इनके साथ मिलकर क्या बना ले बॉन्ड, और प्लस चार्ज इस कार्बन पे डेवलप हो जाए बच्चे। इस कार्बन पे जैसे ही प्लस चार्ज डेवलप हुआ, आपने देखिए इस बॉन्ड को फॉर्मेशन में आप ले गए, बॉन्ड बन गया, तो ये कार्बन आपका टू डिग्री है। अब यहाँ से क्या करिए, हाइड्राइड हटाकर H plus हटाकर साइक्लिक सिस्टम बना दो, आपको अल्कीन मिल गया। तो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कीन से, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल से आपको अल्कीन मिलता है। तो यहाँ से देखिए आपको साइक्लोहेक्सीन मिल गया, तो इंपॉर्टेंट रिएक्शन हो गया ये आपका। What about next one, तो देखो ये बहुत सिंपल है, इस पे प्लस आएगा और अगर इस पे प्लस आया तो आप सेटजेफ रूल के अकॉर्डिंग डबल बॉन्ड यहीं बनाओ, नहीं, क्योंकि अगर आपने डबल बॉन्ड यहाँ बनाया तो इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन कम मिलेंगे और ये भी तो सेम ही है, लेकिन यहाँ हाइपर कॉन्जुगेशन ज़्यादा मिलेगा। तो आप देख सकते हो ना बच्चे, two two four two six two eight hyper conjugation है जो कि मैक्सिमम है। तो ये बना आपका मेजर प्रोडक्ट। अब बताइए what about this spiro compound, इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा? अगर आप इस पर सल्फ्यूरिक एसिड लेते हो तो इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा, let's see बच्चों।
तो देखिए अगेन सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि जिस कार्बन पे जिस कार्बन पे OH है उस पे प्लस चार्ज डेवलप करना होगा। आ गया। अब आप रिंग एक्सपेंशन करेंगे क्योंकि टू डिग्री कार्बोकैटायन लेस स्टेबल होता है। तो देखो बच्चों ध्यान से, आपको करना क्या है, ये वाला बॉन्ड ब्रेक करना है, ठीक है, ये वाला बॉन्ड ब्रेक करना है। तो इस कार्बन पे क्या आएगा, प्लस, और इस पे क्या आएगा, माइनस। Let's see, देखिए ये बॉन्ड, ये बॉन्ड, ये बॉन्ड, ये, इस पे क्या आ गया, प्लस, इस पे प्लस पहले से था, और इस पे क्या आ गया, माइनस, और ये क्या बना लेगा, अब बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। तो अब आप देखो बच्चे क्या होगा, ये देखिए ये वाला कार्बन एक दो तीन चार पाँच छः, तो एक दो तीन चार पाँच और इससे कनेक्ट हो गया सिक्स, ये हो गया। और इस कार्बन पे क्या है, देखिए इस कार्बन पे प्लस है, तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन भी तो है, तो आप इसको यूँ शिफ्ट कर दिए, बीचों बीच डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो इसका भी प्रोडक्ट सेम ही बनेगा जो ऊपर आपने बनाया है। तो final product obtained in this reaction is, आपको अच्छी खासी प्रैक्टिस करनी होगी बच्चों टू गेट this compound. तो here also expansion हुआ, रिंग एक्सपेंशन, आप इसे कहते हो रीअरेंजमेंट रिएक्शन। तो with the help of this rearrangement आपको ये बाइसाइक्लिक कंपाउंड के साथ अल्कीन मिल गया। तो हम देख रहे हैं बच्चों डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। अब आइए very important this three reaction. आप सोचो बच्चों क्या बनेगा प्रोडक्ट जब आप एच टू एस ओ फोर के साथ इस कंपाउंड को हीट करोगे। तो जरा गेस करिए, सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा कि इस कार्बन पे डेवलप करना होगा पॉजिटिव चार्ज। तो देखिए पॉजिटिव चार्ज रिंग के बाहर है, अब आपको रिंग एक्सपेंशन करना होगा। तो जब आप रिंग एक्सपेंड करेंगे मतलब इस बॉन्ड को ब्रेक करेंगे और इससे कनेक्ट कर देंगे, तो आपको सिक्स मेंबर रिंग मिलेगा बच्चों। सिक्स मेंबर में अल्टरनेट पोजीशन पर डबल बॉन्ड और इस पे क्या आ गया पॉजिटिव चार्ज, और इसके पास क्या है दो हाइड्रोजन। इस बॉन्ड को यूँ शिफ्ट करिए, आपको बहुत ही फेमस कंपाउंड मिलेगा, नाम है इसका बेंजीन। तो आपको रिजल्ट क्या मिला बच्चे, बेंजीन। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब what about this compound, इस कंपाउंड को देखिए बच्चों, यहाँ पे प्लस आएगा, यहाँ पे प्लस आएगा, फिर दो एक्सपेंशन करेंगे, दो पॉजिटिव आएगा, दो डबल बॉन्ड आएगा। शॉर्ट ट्रिक लगाओ, एक डबल बॉन्ड ऑलरेडी है, इस पे, इस पे जैसे प्लस आएगा एक्सपेंड करोगे ये कंपाउंड बन जाएगा।
क्यों? क्योंकि एक प्लस है, जब आप एक्सपेंड करेंगे तो एक डबल बॉन्ड और आएगा और मिडिल में सी एच टू ओ एच है, दो, दो डबल बॉन्ड के बीच कार्बन पे ओ एच है, तो ये बना और एच टू एस ओ फोर तो है। फिर दोबारा से रिएक्शन होगा इसमें और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा अगेन बेंजीन बनेगा बच्चों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहले आपने क्या किया, इसको हटाया, इस कार्बन में प्लस लाया, एक्सपेंड किया, ये बन गया, और फिर उस पर एच प्लस का अटैक कराया तो ये शिफ्ट होकर बेंजीन, अल्टीमेटली बेंजीन पे प्रोडक्ट बन जाएगा अभी। ठीक है। What about this third reaction? आप देखो बच्चे, C S, C S two O H, C S two O H, C S two H, मान लो इस पर अटैक कराया, कार्बन पे प्लस आया, एक्सपेंड किया, एक डबल बॉन्ड लाया, ये बना। गेटिंग? आप एच प्लस का अटैक कराओ, वाटर निकालो, कार्बन पे प्लस लाओ, एक्सपेंड करो, एक पॉजिटिव नीचे आएगा, डबल बॉन्ड बनाओ, ये बन गया। फिर अटैक कराओ, इस पे अटैक कराओ, एक्सपेंड करो, ये बना, फिर अटैक कराओ, फाइनली क्या बनेगा? बेंजीन। तो इस कंपाउंड से भी आपको फाइनल प्रोडक्ट जो मिलेगा that will be benzene. तो आपको इन तीनों से ही क्या मिल गया बच्चे? बेंजीन। तो I hope आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं बच्चों chemical properties, chemical properties of what? Alcohol. ठीक है, और देख रहे हैं हम लोग डिहाइड्रेशन, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। तो various type of important questions हम डिस्कस कर रहे हैं। आगे आइए बच्चे, नेक्स्ट है कि अगर आप डिहाइड्रेशन के लिए सल्फ्यूरिक एसिड को छोड़कर अब आपने एल टू ओ थ्री ले लीजिए, एल टू ओ थ्री, तो देखो इसका पाथ जो होता है वो ई टू होता है। ई टू पाथ का मतलब बताया था मैंने बच्चों आपको कि इसमें कार्बोकैटायन नहीं बनेगा, रीअरेंजमेंट नहीं होगा, इसमें सिर्फ ट्रांजिशन स्टेट बनेगा। तो अल्फा कार्बन से ओ एच और बीटा कार्बन से एच निकालना है। तो आप देखिए इसमें यहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, साइक्लोप्रोपीन प्लस वाटर बन गया बच्चे, यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको क्या मिल जाएगा? Cyclohexene plus water. अब आप देखिए अगर ये ई वन रिएक्शन होता जो कि एच टू एस ओ फोर के साथ होता है, तो पहले आप प्लस बनाते फिर मिथाइल शिफ्ट करते, लेकिन यहाँ पे रिएक्शन ई टू है तो यहाँ पे आप शिफ्टिंग नहीं करेंगे। जब शिफ्टिंग नहीं करेंगे तो डबल बॉन्ड यहाँ आएगा भाई, क्योंकि अल्फा कार्बन इसका ये है और बीटा ये है, इस कार्बन पे हाइड्रोजन नहीं है, तो ओ एच और यहाँ से एच जाएगा by making transition state, no rearrangement. तो एल टू ओ थ्री के साथ आप रीअरेंजमेंट नहीं करा सकते। समझ में आया कि नहीं आया बच्चों? ठीक है, तो एल टू ओ थ्री भी आपका क्या है? डिहाइड्रेटिंग एजेंट है।
अब आइए reaction with PCl3, PCl5 and SOCl2। तो ये आपका जाना पहचाना रिएक्शन है, ज़्यादा डिस्कस करने की हमें कोई आवश्यकता नहीं है। तो अगर आप थ्री मोल्स ऑफ अल्कोहल का ट्रीटमेंट करते हो PCl3 से, तो आपको क्या मिलेगा, RCl plus H3PO3, है ना, हेलोअल्केन मिलेगा। ये हेलोअल्केन हेलो अरीन के प्रिपरेशन में पढ़ा था हम लोगों ने। है ऑल्सो ये क्या आपके पास अल्कोहल PCl5 से जब आप रिएक्शन कराओगे तो क्या होगा, RCl that is haloalkane plus POCl3 by product and HCl, ठीक है। और, और अगर आप थायोनिल क्लोराइड लेते हो, इसके बारे में आप जानते हैं बच्चे कि SO2 gas and HCl gas दोनों इवॉल्व हो जाएगा और ये आपको प्योर फॉर्म में मिलेगा। That's why आप इसे गुड मेथड कहते थे for the preparation of haloalkane, because both the by products are escapable gas, ठीक है। अगर आपके पास साइक्लोहेक्सेनॉल है, देखिए क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि if you have cyclohexanol treat this with SOCl2, the product obtained will be X. Now X will treated with KCN. Whatever the product obtained is further hydrolyzed to produce Y. To find X and Y. तो X क्या बना बच्चे, वन क्लोरो साइक्लोहेक्सेनॉल। और KCN क्या करेगा, Cl को रिप्लेस करेगा और CN को ले आएगा, ठीक है। पहला स्टेप। दूसरे स्टेप में आपने हाइड्रोलिसिस किया, तो ये बता चुका हूँ बच्चों कि साइनाइड आफ्टर हाइड्रोलिसिस कन्वर्ट होगा इनटू कार्बोक्सिलिक एसिड। तो आपको जो मिला that is what, cyclohexane carboxylic acid. Final product obtain in this reaction is cyclohexane carboxylic acid. तो चूँकि ये रिएक्शन आपका पहले से जाना पहचाना था, हेलोअल्केन हेलोअरीन में हम लोगों ने इनको डिटेल पढ़ा था। अब आइए आईआईटी वालों, कॉम्पिटिटिव एग्जाम वालों, मेडिकल एंट्रेंस वालों, आप बहुत ध्यान से देखना। स्कूल वालों आपके लिए नहीं है, बोर्ड वाले बच्चों आपके लिए नहीं है। ये रिएक्शन कहलाता है pinacol pinacolone rearrangement, pinacol pinacolone rearrangement. देखिए इसका कॉमन नेम है पिनाकोल, इसका नाम है पिनाकोलोन। नहीं तो आप देखिए <clears throat> दो एडिशन कार्बन पे OH ग्रुप है, सल्फ्यूरिक एसिड से आपने इनके, इनको ट्रीट किया है, रिएरेंजमेंट के थ्रू आपको कीटोन मिला है। कैसे, तो आपको इसका मैकेनिज्म देखना होगा। तो सबसे पहले आप क्या करिए कि <clears throat> sulphuric acid से एक H plus ले आओ और आउट ऑफ टू किसी एक अल्कोहल पे इलेक्ट्रोफिलिक अटैक कर दो।
तो जब आप इलेक्ट्रोफिलिक अटैक करोगे तो ऑक्सीजन पे चार्ज डेवलप होगा पॉजिटिव, और ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज क्या होता है? अनस्टेबल। इमीडिएट आप बॉन्ड ब्रेक कर देंगे बच्चे। बॉन्ड ब्रेक करने के बाद इस कार्बन पे डेवलप होगा पॉजिटिव चार्ज। किस कार्बन पे? इस वाले कार्बन पे। तो देखिए हमने क्या बनाया, C H three C O H C H three, इस पे आया पॉजिटिव चार्ज। अब बहुत ध्यान से सुनिए बच्चे, नो डाउट आपने जो कार्बोकैटायन प्रोड्यूस किया है वो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन है। क्या आपको मालूम है थ्री डिग्री कार्बोकैटायन से भी ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन वो कार्बोकैटायन होता है जिस कार्बन पे हेटेरो एटम हो, like oxygen and nitrogen. Means अगर इस कार्बन पे प्लस आ जाए और ऑक्सीजन उसके साथ हो तो ये अपना लोन पर देकर उसको जो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन आपने प्रोड्यूस किया है उनसे भी ज़्यादा स्टेबल बना सकता है। तो आप इस मिथाइल को माइग्रेट कर दो, तो इस मिथाइल को जैसे शिफ्ट करोगे इस कार्बन पे क्या आ जाएगा? Plus charge. जैसे इस कार्बन पे प्लस आएगा ये अपना लोन पेयर शिफ्ट करके इस कार्बन और ऑक्सीजन के बीच क्या बना देगा बच्चे? डबल बॉन्ड। और ऑक्सीजन पे आ जाएगा प्लस, आप इस प्लस को बाहर कर देना, इस प्लस को निकाल देना, क्या मिलेगा? C H three C double bond O, और इस कार्बन पे तीन मिथाइल ग्रुप आ गया, जिसको हमने क्या कहा था? पिनाकोलोन कहा था। तो अगर आपसे पूछे कि पिनाकोलोन में इंटरमीडिएट क्या बना बनता है तो आप कहेंगे कार्बोकैटायन, और इसमें आप रीअरेंजमेंट भी करते हो बच्चों। <clears throat> ठीक है, तो इसे कहते हैं हम लोग पिनाकोल पिनाकोलोन रीअरेंजमेंट रिएक्शन। अब आपसे अगर सवाल पूछा जाए कि बताइए बच्चे, जैसे ये कंपाउंड है इसका प्रोडक्ट बताओ, तो फिर से आप क्या करना है, इस पे H plus का अटैक करना और यहाँ से OH को निकाल कर कार्बन पे प्लस चार्ज डेवलप कर लेना, फिर आप फिनाइल की शिफ्टिंग कर लेंगे बच्चे, तो आपको क्या मिलेगा, ये फिनाइल है, इस पे कौन आएगा, डबल बॉन्ड ओ, इस कार्बन पे पहले से दो फिनाइल था, एक फिनाइल और माइग्रेट होकर आ गया, तो ये हो गया आपका फाइनल प्रोडक्ट। तो रिएक्शन कहलाता है पिनाकोल पिनाकोलोन रीअरेंजमेंट बच्चों। अब आप देखिए दो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन, ये है एडवांस लेवल। तो देखो बच्चे, आप फिर से क्या करो, इस प्लस का अटैक कराओ किसी एक पे, चूँकि दोनों में सिमेट्री है, तो क्या रिजल्ट आपको मिलने वाला है बच्चे, इस पे OH ग्रुप है, इस पे क्या आ गया प्लस। अब आपको पॉजिटिव चार्ज उस कार्बन पर डेवलप करना है जिस पे ऑलरेडी हेटेरो एटम है। तो आपको करना क्या चाहिए बच्चों, देखिए आप इस बॉन्ड को ब्रेक करिए, इस बॉन्ड को जब आप ब्रेक करोगे तो क्या होगा, देखिए आप सब कुछ ऐसे रखो, आप ये फाइव मेंबर रिंग, इस पे प्लस चार्ज, ये बॉन्ड, इस पे क्या OH, ये, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी एच टू और ये सी एच टू, लेकिन इस सी एच टू पे क्या आ गया माइनस और इस पे क्या आ गया प्लस, क्योंकि आपने इस बॉन्ड को ब्रेक किया। अब ये, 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 ये इनके साथ क्या करेगा, बॉन्ड बना लेगा भाई। तो जैसे बॉन्ड बनाया तो आप देखिए ये तो आपका five member ring as it is रहा, लेकिन ये बन गया आपका सिक्स मेंबर रिंग बच्चों, और इस कार्बन पे क्या है OH, इसी कार्बन पे क्या डेवलप हुआ प्लस, लोन पर शिफ्ट करके इसको फाइनली क्या बना दोगे आप, कीटोन। तो ये आपका फाइनल प्रोडक्ट बना। देखिए तो फिर से देख लो, आपने इस प्लस का अटैक कराया, इस कार्बन पे प्लस आया, और मैंने कहा था हेटेरो एटम ज़्यादा स्टेबल होता है, इस बॉन्ड को ब्रेक करो, इस पे सी एच टू माइनस आएगा, इस कार्बन पे प्लस आएगा। तो देखिए ये, ये जो प्लस है एक्चुअली वो इस कार्बन पे है, इस पे माइनस है, तो ये जो माइनस आएगा ये जो प्लस है उनके साथ बॉन्ड बनाकर रिंग का एक्सपेंशन कर लिया। और जो पर्पस था कि पॉजिटिव चार्ज हमें उस कार्बन पर डेवलप करना है जिसपे ऑलरेडी OH ग्रुप है, हेटेरो एटम है, क्योंकि ये अपना लोन पेयर देकर इसको स्टेबल कर देगा। जैसे आप बैक कॉन्जुगेशन में ले जाओगे, ऑक्सीजन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड आएगा, ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज डेवलप होगा और फिर हाइड्रोजन को यहाँ से जाना होगा। ठीक है, तो ये रहा आपका प्रोडक्ट। What about this, ये लास्ट क्वेश्चन है आज के लेक्चर का। देखते हैं बच्चों, क्या आप इसको सोच पाएँगे कि इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा? क्या आप इसका अटेम्प्ट ले सकते हो कि प्रोडक्ट क्या बनेगा बच्चों, पिनाकोल पिनाक्लोन अरेंजमेंट। तो जरा आप सोचिए कि प्रोडक्ट ऑफ दिस रिएक्शन क्या होगा। तो देखिए बच्चों, आपको जो मैकेनिज्म बताया गया है, आप सोचिए फिर से क्या हुआ कि एक OH पे आपने प्लस चार्ज डेवलप कर दिया रिमूव करके, ऐसा ही करना था हमें। अब आप क्या करो, क्योंकि इस कार्बन पे प्लस लाना है तो इस बॉन्ड को या इस बॉन्ड को ब्रेक कर दो हेट्रोलिटिकली। तो जब आप इस बॉन्ड को हेट्रोलिटिकली ब्रेक करेंगे तो ये तो आपका सिक्स मेंबर रिंग, इस पे OH और इस पे क्या आ गया प्लस, और इस वाले पे क्या आ गया माइनस, और इस पे क्या था प्लस, ये माइनस है बच्चे, ये फिर इनके साथ जुड़ जाएगा ना। तो आप देखिए ये कार्बन, ये कार्बन से जुड़ा हुआ है सिक्स मेंबर रिंग, और इस पे क्या है OH और इस पे क्या प्लस, और ये कॉन्ट्रैक्ट होकर बन गया फाइव मेंबर रिंग। अब आप देखिए ऑक्सीजन पे प्लस हैविंग लोन पेयर, तो जब आप इसका लोन पेयर शिफ्ट करोगे बैक कॉन्जुगेशन में तो क्या हो जाएगा बच्चे, ये बैक कॉन्जुगेशन में जाएगा तो यहाँ कीटोन बनेगा। तो फाइनल प्रोडक्ट इसका भी वही बनेगा जो आपने प्रीवियस क्वेश्चन बनाया था, जो पहला क्वेश्चन आपने बनाया था वैसा ही यहाँ भी बनेगा। देखिए क्या इस पे आ गया डबल बॉन्ड ओ।
ठीक है, तो आप इस रिएक्शन को पिनाकोल पिनाक्लोन रीअरेंजमेंट रिएक्शन कहते हो। तो बच्चों आपको एक एक रिएजेंट नंबरिंग करके रिकॉल करके आपको रिएक्शन को पढ़ना होगा। जैसे हमने सोडियम मेटल, जिसको एक्टिव मेटल कहते हैं, इसका रिएक्शन कराया अल्कोहल से, तो क्या बना जरा सोचिए। तो आप कहेंगे अल्कोक्साइड बना, कैसे बना, क्यों बना, ये सब बातें आप सोचना। फिर हमने रिएक्शन कराया NaOH से, तो NaOH से रिएक्शन ही नहीं हुआ, क्यों रिएक्शन नहीं हुआ, ये आप सोचना बच्चे। फिर जब आप ग्रिग्नार्ड से रिएक्शन कराओगे तो ग्रिग्नार्ड से रिएक्शन हो गया, अल्केन बना, क्यों बना, ये भी आप फिर सोचना, ठीक है। फिर आपने स्टेरिफिकेशन रिएक्शन कराया, फिर डाइजोमीथेन से रिएक्शन कराया बच्चे, नहीं, फिर डिहाइड्रेशन रिएक्शन कराया, और फिर P C L five, P C L three, S O C L two से रिएक्शन कराया, और फाइनली हमने देखा पिनाकोल पिनाक्लोन रीअरेंजमेंट। तो आप इसका अच्छे से नोट बना लीजिए बच्चों, एनसीईआरटी पढ़िए, नहीं 99% क्वेश्चन आपका आईडी मेंस में या नीट में आपको एनसीईआरटी से ही फ्रेम होकर क्वेश्चन मिलेगा। जो बियॉन्ड जाएगा उसको हमने कवर कर रखा है। तो अगर आपने बढ़िया से जो चैप्टर जैसे मैंने आपको पढ़ाया हैलोजन हैलोजन, अगर आपने सारी वीडियो देख ली, अपना नोट बना लिया, एनसीईआरटी पढ़ लिया आपने, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ, one fifty to two hundred अगर आपने बना लिया और उसको कम से कम दस बार बना लिया आपने, उस 200 क्वेश्चन को एक बार नहीं कम से कम आपने दस बार बनाया, इससे ज़्यादा अगर आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, ना ही मेडिकल एंट्रेंस के लिए, ना ही आईआईटी मेंस के लिए, नहीं, और स्कूल के लिए तो सिर्फ आपको एनसीईआरटी पढ़ना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, लेकिन जो पढ़ना है एकदम परफेक्ट पढ़ना है, नहीं आपको क्लियर कट दिख जाए कि इस चार ऑप्शन में एक ऑप्शन हमारा है। वो कब आएगा? जब आप बहुत प्रैक्टिस करोगे तो, क्योंकि मेडिकल एंट्रेंस में या आईआईटी मेंस में क्वेश्चन मुश्किल नहीं आते, कंफ्यूज, कंफ्यूजिंग आते हैं। तो उसको ओवरकम करने के लिए आपको ह्यूज प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बार बार रिवाइज करना होगा, आपको अपना शॉर्ट नोट तैयार करना होगा, फिर आप में वो क्लैरिटी आएगी। और बहुत ज़्यादा बुक्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ प्रीवियस ईयर कम से कम 200 क्वेश्चन बना लो, चाहे वो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया हो, टेस्टेड क्वेश्चन होना चाहिए, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आया होना चाहिए। फिर देखिए आपको कोई परेशानी नहीं होगी, हमें बहुत ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, इतना करिए और हम पे यकीन रखिए। आप देख लीजिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, आपको बहुत मज़ा आएगा। ठीक है बच्चों, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, ठीक है, एंड पढ़ाई करते रहिए। बाय।